हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की। और यहाँ पर अभी देखें इलेक्शन के बाद इसको जो है अच्छा फ़ायदा हो सकता है। जो बीजेपी ने घोषणा पत्र जारी किया है उसके अंदर इसका भी नाम है, मतलब इसका नाम है, जो घोषणा पत्र है उसके अंदर इसका नाम नहीं है, लेकिन इस स्टॉक को जो है बेनिफिट मिल सकता है। कुछ ब्रोकरेज की रिपोर्ट जो है वो हम देखेंगे, उसके अंदर इसका भी नाम है। और चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। पहले जो है इसकी हम बात कर लेते हैं, हेडलाइन को देख सकते हैं। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है दोस्तों, नए हैं इस चैनल के ऊपर, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। adani total gas के ऊपर डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम एनालिसिस करते हैं और ऐसी जानकारी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। आसान भाषा में हम समझेंगे क्या खबर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि BJP election manifesto a bullet print for economic growth, तो जो घोषणा पत्र है वो जाहिर किया है, उसके अंदर ओवर फोर्टी स्टॉक, चालीस स्टॉक की बात की है। मतलब कि ब्रोकरेज की रिपोर्ट की अगर बात करें, कुछ ब्रोकरेज ने उसके अंदर जो है चालीस स्टॉक को जो है आ, अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं इन्वेस्टर, मतलब कि उसको फायदा हो सकता है उसके अंदर हम देखें तो कौन कौन से शेयर है वो भी हम देखेंगे। पहले यहाँ पर हम सिर्फ adani total gas की बात करेंगे, साथ साथ आज हम लाइव वीडियो लाएंगे वो आप ज़रूर देखिएगा। और अगर उसके अंदर हो सकेगा तो ये चालीस के चालीस स्टॉक के बारे में भी हम बात करेंगे कि इलेक्शन के बाद इन चालीस शेयर के अंदर जो है फ़ायदा हो सकता है, तो वो आप ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस रिपोर्ट की तारीख और टाइम। और आगे हम देखें जो मेन चीज़ें हैं अभी हम वो यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर आप देखें तो recently analysis from financial institution like C L S A and U B S shed light on BJP's election manifesto. और मैनिफेस्टो का मतलब होता है घोषणा पत्र। It's a potential impact on the stock market, तो स्टॉक मार्केट के ऊपर भी इसका इफेक्ट पड़ सकता है और इसको भी आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। आगे देखते हैं, यहाँ पर आप देखें कि stocks and sector to buy, the Philippines capital list out stocks and sectors that are likely to benefit the most. तो इनको जो है फ़ायदा जो हो सकता है वो शेयर के बारे में हम देखते हैं। चालीस स्टॉक्स है, इसके अंदर एक adani total gas का भी नाम है और सेक्टर वाइज भी इसने इन्होंने जो है बात की है। इसके ऊपर हम लाइव वीडियो जब लाएंगे तब इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेचुरल गैस के जो ये सेक्टर है उसके अंदर ये सभी शेयरों के जो है फ़ायदा हो सकता है। और कौन सा वो घोषणा पत्र के अंदर बात कही गई है वो भी हम देखेंगे। इसके अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं adani total gas, इसका भी नाम शामिल है, तो इसको भी फायदा हो सकता है। अब देखिए इलेक्शन के बाद तुरंत भी फायदा हो सकता है, मतलब कि शेयर की अगर बात करें तुरंत भी जो है ये भाग सकता है और थोड़ी वक्त थोड़ा वक्त भी लग सकता है, मतलब कि लॉन्ग टर्म के लिए भी अच्छा रह सकता है, ऐसा लग रहा है। तो शॉर्ट टर्म में भी इसके अंदर बेनिफिट हो सकता है, लॉन्ग टर्म में भी बेनिफिट हो सकता है। और क्या है वो न्यूज़ वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। घोषणा पत्र के अंदर क्या कहा गया है, तो मध्यम वर्ग पर यहाँ पर अभी देखें, मध्यम वर्ग पर ध्यान बीजेपी मैनिफेस्टो, तो जीवन को सुगम बनाने के लिए बड़े ऐलान, भाजपा ने संकल्प पत्र में कई किए कई वादे। कौन कौन से वादे हैं, तो यहाँ पर एक तो आप देख सकते हैं कि सस्ता घर मुहैया कराने और गैस पाइपलाइन की सुविधा देने का वादा। तो इस खबर से मतलब कि ये जो है अगर ये काम होता है तो इससे जो है adani total gas को भी अच्छा फायदा हो सकता है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि इनका बिजनेस इसी से जुड़ा हुआ है। और आगे देखिए जैसे कि यहाँ पर भी अगर आप देखें तो वही चीज़ बताई गई है।
कि गैस पाइपलाइन व आसान परिवहन सुविधाएं मुहैया कराना जैसी अहम घोषणा में शामिल है। इसको आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। आगे भी हम देखते हैं, एक और चीज़ का बेनिफिट इसको मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पर देखें, अभी Adani total gas charging station के बिजनेस के अंदर भी उतर रहा है। तो यहाँ पर आप देखें तो पूरे देश में चार्जिंग स्टेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बढ़ाए जा रहे हैं। तो ये भी एक घोषणा पत्र के अंदर शामिल है कि देश में इलेक्ट्रिक व्हीकल का मार्केट बढ़ रहा है। तो 10 साल में पहले एक साल में पहले साल की अगर बात करें तो 2000 गाड़ियाँ बिकी थी, लेकिन पिछले साल में 17 लाख से ज़्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ बिकी है। तो पूरे देश में चार्जिंग स्टेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाए जा रहे हैं। तो पीएम जो है वो सूर्य घर से जोड़कर चार्जिंग स्टेशन की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। इस, इससे भी देश में रोजगार की जो है बढ़ने की संभावना है। मतलब कि ये जो एक है इससे भी अच्छा फ़ायदा हो सकता है adani total gas की अगर बात करें तो। और पाइप से सस्ती रसोई गैस ये हमने देखा घर घर तक पहुंचाने के लिए जो है अब तेज़ी से काम करेंगे, तो इससे भी जो है अच्छा फ़ायदा हो सकता है, इससे बिजनेस जो है वो बढ़ सकता है adani total gas की अगर बात करें तो। दूसरी कंपनियां भी है लेकिन इसको भी फ़ायदा हो सकता है। अब इसके चार्ट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। जो, जो भी जो वो न्यूज़ थी उसके ऊपर हमने जो है आसान भाषा में विश्लेषण करने की कोशिश की और इसके ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स भी आए थे, आप हमारे पिछले वीडियोस के अंदर देख सकते हैं। तो मतलब कि हमने आसान भाषा में जो है समझाने की कोशिश की, एनालिसिस भी की। तो अभी भी जो है आप चाहे तो अगर नहीं समझे तो वीडियो को रिवाइंड कर कर वो भी अभी वापस से जो है देख सकते हैं। तो मतलब कि इलेक्शन के बाद तुरंत भी इसका जो है इसका इफेक्ट इसके ऊपर पड़ सकता है, फ़ायदा मिल सकता है, या फिर थोड़ी देर के बाद भी इसका जो है फ़ायदा हो सकता है। इसके जो बिजनेस है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर इसको जो है अच्छा खासा बेनिफिट मिल सकता है तो शेयर के ऊपर भी उसका प्रभाव पड़ सकता है कहीं ना कहीं। हो सकता है कि तुरंत फ़ायदा हो या फिर थोड़ा सा टाइम देना पड़े। अभी यहाँ पर इसके चार्ट के ऊपर चर्चा करते हैं, शॉर्ट टर्म में क्या हो सकता है। पंद्रह मिनट का चार्ट हम देखें तो यहाँ पर अगर देखें तो नीचे से ऊपर जो ये गया था तो ये अच्छी खासी यहाँ पर ये टिका, आज के दिन भी इसके अंदर स्ट्रेंथ दिखी। बाजार का अगर आपने देखा होगा निफ्टी की बात करें तो उसके अंदर पहले बाउंस बैक आया, फिर वो जहाँ पर था वहाँ वापस से नीचे आकर बंद हुआ, लेकिन ये अभी 930 के आसपास बंद रहा, तो थोड़ी सी स्ट्रेंथ अभी भी इसके अंदर शो हो रही है और अभी भी सपोर्ट जो है वो नज़दीक दिख रहा है। वीकली चार्ट को हम देखते हैं तो यहाँ पर इसका ब्रेकआउट जो है लंबा चार्ट है, वीकली चार्ट है। ये जो तेज़ी आई थी उसके बाद की अगर बात करें, लोअर हाई की बात करें, उसके बाद का ये जो हाई बन रहा है लोअर हाई, तो ये हज़ार रुपये के आसपास इसको अभी ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर एक ब्रेकआउट हो सक मतलब कि मिल सकता है। अभी ये लेवल थोड़ा सा दूर है, लेकिन ये जानकारी की बात है। हज़ार रुपये के ऊपर निकलता है तब इसके अंदर अच्छी तेज़ी आ सकती है। उसके बाद जो है ये ग्यारह सौ रुपये के आसपास का लेवल, ये क्यों इंपॉर्टेंट है तो इसके ऊपर हम चर्चा कर लेंगे कि जो हमारे नए व्यूअर्स है उन्होंने पूछा था कि आप जैसे कि हमने बात की कि ग्यारह सौ को पार करता है तब इसके अंदर अच्छी तेज़ी आ सकती है, ऐसा क्यों? तो यहाँ पर जो है दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है, अगर इसको ये पार करता है उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना हो सकती है, पंद्रह सौ से सत्रह सौ तक भी ये जा सकता है, ऐसा लग रहा है। और कई लोग हमें पूछते हैं कि ये दो हज़ार तक कब तक जा सकता है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे जैसे ये रजिस्टेंस को पार करेगा तब इसके अंदर जो है और भी तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। जैसे कि वो हमने जो न्यूज़ देखी, इसके रिजल्ट अगर अच्छे आते हैं और वो आने वाले समय में आ सकते हैं अच्छे, तो उस तरीके से अगर जैसे जैसे ये रजिस्टेंस को पार करता है, पहले तो ये ग्यारह सौ, उसके बाद साढ़े बारह सौ, पंद्रह सौ, उस तरीके से जो है आगे मतलब कि ये दो हज़ार तक भी जाने की इसकी संभावना हो सकती है। हो सकता है थोड़ा सा टाइम लगे, लेकिन वहाँ पर जाने की संभावना हो अभी भी जो है वो लग रही है।
तो वीकली चार्ट हमने देखा यहाँ पर, जैसे कि देखें तो ये 200 वीक का मूविंग एवरेज जो कि ग्यारह सौ रुपये के आसपास है, अगर इसको पार करता है तब इसके अंदर अच्छी तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। क्योंकि यहाँ पर अब देखेंगे तो जब ये करेक्शन आया था हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद, उसके बाद सिर्फ एक ही हफ्ता था जब इसके ऊपर इसने क्लोजिंग दी थी, उसके बाद उसके बाद इसके ऊपर क्लोजिंग अब तक ये नहीं दे पाया। अब यहाँ पर देखें डेली चार्ट के ऊपर उस 1100 से पहले हज़ार रुपये के आसपास का जोन, वहाँ पर 200 दिनों का मूविंग एवरेज है, तो इसको भी ये पार करे। ये दो रजिस्टर अभी जो दिख रहे हैं और यहाँ पर इसका एक हमने देखा ब्रेकआउट भी हो सकता है, वो ट्रेंड लाइन की बात करें तो। बुलिंजर बैंड को देखें तो अभी भी यहाँ पर जो है नीचे में 915 के आसपास निचली लाइन है, तो वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो आज भी वहीं पर सपोर्ट लिया था। एक चीज़ यहाँ पर शॉर्ट टर्म की अगर बात करें, थोड़ी सी नेगेटिव जो दिख रही है एमएसीडी। अब कल अगर थोड़े से करेक्शन आता है तो इसके अंदर ये बेरिश क्रॉसओवर हो सकता है, लेकिन अगर बेरिश क्रॉसओवर हुआ भी तो अभी भी जो है वो अगर नीचे ज़्यादा आता है, थोड़ा सा मतलब ज़्यादा नहीं, तो अभी भी इसका सपोर्ट जो है करीब दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे 39 के आसपास इसका आरएसआई पहुँचा है। तो अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा करेक्शन आता है तो ये 30 के आसपास अगर आरएसआई आता है तो वापस से वहाँ से एक बाउंस बैक देने की संभावना रह सकती है। और साथ साथ एक चीज़ और है कि ये करेक्शन के अंदर अब हम देखेंगे यहाँ पर करेक्शन के अंदर अभी ये आज के दिन जो कैंडल बनी है, स्पिनिंग टॉप कैंडल बनी है, तो इससे भी जो है एक अगर बाज़ार संभलता है, बाज़ार का साथ मिलता है, तो एक जो है बाउंस बैक देने की संभावना यहाँ से भी मिल सकती है जिस लेवल के अभी है ये। और ये इसने एक्चुअली ये जो गैप छोड़ा है तकरीबन नौ सौ बयालीस रुपये के आसपास, वहाँ पर एक गैप भी फिल कर सकते हैं, उसके भी ऊपर जाने की संभावना इसकी हो सकती है। और कम से कम अगर बाउंस बैक आता है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये शॉर्ट टर्म की हम बात कर रहे हैं, 950 से 960 रुपये तक तो जाने की संभावना इसकी हो ही सकती है। कई लोग शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी इसके अंदर जो है हो सकते हैं, मतलब कि वो भी एक आज भी अगर देखेंगे तो नीचे में जहाँ पर हमने बोला था वहीं पर बिल्कुल इसने सपोर्ट लिया है, वहाँ से अच्छा खासा बाउंस बैक भी आया था 938 तक। तो कल की अगर बात करें सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देख लेते हैं, यहाँ पर 926 का प्राइस है, पहला जो सपोर्ट एरिया दिख रहा है 920 का, उसके बाद देखें तो 900 रुपये के आसपास का जोन, उसके नीचे जो है आठ सौ पचहत्तर रुपये से लेकर जो इसने यहाँ पर एक लो बनाया था 850 का लेवल, ये थोड़े से दूर के सपोर्ट और ये नज़दीकी सपोर्ट इसके दिख रहे हैं। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पहला रजिस्ट्रेशन नौ सौ चालीस रुपये के आसपास का, उसके बाद देखें तो 955 का, उसके ऊपर जो है 980 का लेवल, और अभी की शॉर्ट टर्म की बात करें तो सिर्फ हज़ार रुपये के आसपास का जोन, ये इसके नज़दीकी रजिस्ट्रेशन दिख रहे हैं। हज़ार को अगर ये क्रॉस करता है वहाँ पर क्लोजिंग देता है, फिर इसके अंदर 1100 और उसके बाद और तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। और लॉन्ग टर्म में या फिर इलेक्शन के बाद इसके अंदर ऐसा लग रहा है कि जो है एक तेज़ी की संभावना हो सकती है, जैसे कि हमने अभी चर्चा की और बात की और कुछ ब्रोकरेज की रिपोर्ट भी देखी। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और लाइव वीडियो में भी ज़रूर जुड़िएगा। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.